चलिए दोस्तों, हम नागरिकता के विभिन्न अर्थ देख लेते हैं। तो हमने पैसिव नागरिकता की बात करते हैं, निष्क्रिय नागरिकता, तो इसमें व्यक्तिगत अधिकारों और निजी हितों पर बल होता है, केवल व्यक्तिगत अधिकारों और निजी हितों पर। बेसिकली ये उदारवादी कॉन्सेप्ट है। यहाँ पर आप अपने हित और निजी जो आपके हित हैं, निजी अधिक व्यक्तिगत अधिकार हैं, उस पर फोकस करते हैं। यह निजी नागरिकता या न्यूनतम नागरिकता है, उदारवादी नागरिकता है ये। इसके समर्थक हैं रोमन सिद्धांतवादी और उदारवादी। विचारक तो टी एच मार्शल और न्यू rights वाले वही नॉजिक जैसे लोग। इसमें नागरिक निजता सिंड्रोम पाया जाता है। नागरिक निजता सिंड्रोम यानी केवल अपने इंडिविजुअल, अपनी इंडिविजुअलिटी खुद से मतलब है, हमारे क्या अधिकार है बस। कार्ल मार्क्स ने उदार पूंजीवादी लोकतांत्रिक नागरिकता को बुजुर्वा, है ना, बुजुर्वा बुर्जुआ नागरिकता कहा है, यानी ये कैपिटलिस्ट की नागरिकता है, ये कैपिटलिस्ट की नागरिकता है। ये हैब जो जिनके पास हैब्स है, जिनके पास संसाधन है, उनकी नागरिकता है ये। फिर हम नेक्स्ट है एक्टिव Citizenship यानी कि सक्रिय नागरिकता, तो ये अधिकारों के बजाय कर्तव्यों पर आधारित है, तो ये ड्यूटी पर बेस्ड है, ड्यूटी पर बेस्ड है। ये सक्रिय सार्वजनिक सहभागिता व सामान्य शुभ पर आधारित है। आप एक्टिव रूप से पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन कर रहे हैं और आप लोक कल्याण की चीजें कर रहे हैं। नागरिक सद्गुण व उत्तम नागरिकता पर इसमें बल दिया जाता है कि जो नागरिक इसमें सद्गुण रहेंगे और उत्तम नागरिकता है ये। फिर गणतंत्रवादी नागरिकता या नागरिक गणतंत्रवाद से संबंधित है, तो वही रिपब्लिकन, रिपब्लिकन Citizenship जो हम अरस्तु में देखते हैं, जो हम हना आरेंट में देखते हैं, समर्थक हैं इसके ग्रीक सिद्धांत जो है अरस्तु और प्लेटो। फिर अरस्तु है, इसमें मैकियावेली है। तो मैकियावेली हमने देखा था कि मैकियावेली का जो आदर्श राज था वो रिपब्लिक था, रिपब्लिक था जहां पर रूल ऑफ लॉ से रूल किया जाएगा और जहां के लोग सद्गुणी हैं। वो तो जो निरंकुश राजतंत्र की बात करता है, राजतंत्र की जहां बात करता है, वो ऐसे लोगों के लिए था जो अवगुणी है, जो कुटिल है, उनके लिए। फिर रूसो है, हना आरेंट है, हना आरेंट है, ये भी पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन की बात करती हैं। समुदायवादी जो थिंकर हैं माइकल वाजर जैसे थिंकर। फिर विमर्शी लोकतंत्रवादी विलियम गैल्स्टन और गांधीवादी दृष्टिकोण इसमें शामिल होता है। फिर मात्रक नागरिकता, तो इसमें जीन एल्स्टीन, सारा रुडिक, ये प्रवाह का नीतिशास्त्र यानी एथिक्स ऑफ केयर की बात करते हैं। फिर कंपो कॉस्मोपॉलिटन Citizenship, सार्वभौम नागरिकता, तो ये राष्ट्रीय जुड़ाव की आवश्यकता इसमें नहीं है। आप नेशनल लेवल, इंटरनेशनल लेवल पर नागरिकता को लेकर जाइए, ग्लोबल लेवल पर नागरिकता को लेकर जाइए। समर्थक हैं डेविड हेल्ड और मार्था नुसबाम। फिर समूह विभेदी, समूह विभेदित या विभेदित नागरिकता, डिफरेंशिएटेड Citizenship, तो इसमें समूह अधिकारों, सांस्कृतिक अधिकारों व अल्पसंख्यक अधिकारों पर इसमें बल दिया जाता है। इसमें जो समर्थक हैं बहुसंस्कृतवादी हैं और मल्टीकल्चरलिस्ट हैं, इसमें मिरियम यंग आती हैं जो नारीवादी हैं। फिर निष्क्रिय नागरिकता से जुड़ी अवधारणाएं, तो इसमें तटस्थ, निजी या न्यूनतम नागरिकता भी इसे कह सकते हैं हम। इस नागरिकता में कर्तव्यों, दायित्वों या सार्वजनिक भागीदारी के बजाय व्यक्तिगत अधिकारों, निजी कल्याण व स्वहित पर बल दिया जाता है। मेरा किसी प्रकार से हित हो जाए, मुझे राज्य क्या दे सकता है, बस, अतः इसे आधुनिक समय में उदारवादी नागरिकता भी कह सकते हैं। तो अगर आप केवल फंडामेंटल rights की बात बात कर रहे हैं तो आप केवल और केवल निष्क्रिय नागरिकता की बात कर रहे हैं। लेकिन फंडामेंटल rights के साथ जब आप लोग आप लोग फंडामेंटल ड्यूटीज को फॉलो करने लगते हैं, तब आप एक्टिव, जब आप पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन करने लगते हैं, जब आप सामान्य सुख की बातें करने लगते हैं, तब आप एक्टिव एक्टिव सिटीजन बन जाते हैं। फिर यह नागरिक सद्गुण की बजाय अणुवादी सद्गुण या यांत्रिक सद्गुणों में विश्वास रखते हैं। फिर प्राचीन रोम निष्क्रिय नागरिकता का श्रेष्ठ उदाहरण है, जहाँ नागरिकता को सिर्फ़ कानून, कानूनी हैसियत के रूप में माना जाता था। नागरिकता को केवल कानूनी हैसियत के रूप में माना जाता था। नागरिकता से संबंध में, नागरिकता के नागरिकता से संबंध में रोमन अवधारणा। रोमन वासियों ने नागरिकता की अवधारणा को विकसित किया तथा इसे समतामूलक बनाया, पर भेदभावों को व विशेषाधिकारों को पूर्णतः मिटा नहीं सके। गौरवमयी क्रांति या फ्रांसीसी क्रांति के बाद उदारवाद, व्यक्तिवाद का विकास हुआ, जिस कारण उदारवादी नागरिकता लिबरल Citizenship विकसित हुई। टी एच मार्शल का नागरिकता का उदारवादी सिद्धांत भी अधिकार आधारित है। इच्छा स्वतंत्रवादी, फॉर एग्जाम्पल हेयक, नॉजिक आदि राज्य को सिर्फ़ एम्पायर रेफरी मानते हैं और नागरिकता को धैर्य फॉर बियरनेस मानते हैं। इसका तात्पर्य है कि दूसरों के अधिकारों में हस्तक्षेप न करिए, राज्य केवल न्यूनतम कार्य करे, सुरक्षा का काम करे। न्यू rights या नव दक्षिणपंथी, हेयकवाद, थेचरवाद, रीगनवाद आदि न्यू rights के तर्क भी अजीब है। ये मार्शल के अधिकार आधारित या हकदारी आधारित नागरिक सिद्धांत को सक्रिय नागरिकता के लिए आवश्यक मानते हैं। यहाँ सक्रिय नागरिकता का तात्पर्य कल्याणकारी राज्य की समाप्ति है। सक्रिय नागरिकता मतलब आप कल्याणकारी राज्य को समाप्त कर दीजिए, आप हस्तक्षेप की नीति लाइए, आप मिनिमल स्टेट लाइए, केवल सुरक्षा देखिए। न्यू rights के अनुसार कल्याणकारी राज्य गरीबों के बीच निष्क्रियता बढ़ाता है तथा निर्भरता की संस्कृति पैदा करता है। जो कल्याणकारी राज्य है ये गरीबों के बीच निष्क्रियता बढ़ाता है तथा निर्भरता की संस्कृति पैदा करता है, जबकि बाज़ार आधारित उदार पूंजीवादी राज्य इसमें प्रतियोगिता, आत्मनिर्भरता, आत्मस्वामित्व को बढ़ाता है। तो वही बात, अगर कल्याणकारी राज्य होगा तो ये गरीबों के बीच निष्क्रियता फैला देगा, उन्हें पैसे बना देगा, उन्हें रोटी कपड़ा मकान मिल गया है, अब वो अपना खा पी के मौज में है, वो सब श्रम नहीं कर रहे हैं, वो मार्केट में नहीं आ रहे हैं। जबकि अगर जो बाजार आधारित उदार पूंजीवाद है, ये लोगों के अंदर कंपटीशन पैदा करता है, लोगों के अंदर आत्मनिर्भरता पैदा करता है, कैसे कैसे हम ज़्यादा और कमा लें, ये बात है। तो स्वनिर्भरता के सद्गुणों का विकास करता है जो पैसिव Citizenship है वो। फिर नागरिक निजता सिंड्रोम, सिविक प्राइवेटिज्म सिंड्रोम, ये क्या है? तो निष्क्रिय नागरिकता या अधिकार आधारित उदारवादी नागरिकता नागरिकों में परिवार, कैरियर, व्यक्तिगत योजनाओं व स्वस्वार्थ की प्रवृत्ति बढ़ाती है तथा सार्वजनिक क्षेत्र के प्रति उदासीनता व निष्क्रियता पैदा करती है। यही नागरिक निजता सिंड्रोम है। अरस्तुवादी गणतंत्रवादी विच अरस्तुवादी गणतंत्रवादी परिवार, कैरियर व निजी क्षेत्र में सुखी ढूँढने वाले नागरिकों को निष्क्रिय, भ्रमित व अविकसित मानव कहते हैं। तो जो अरस्तुवादी हैं या गणतंत्रवादी हैं, फॉर एग्जाम्पल गणतंत्रवादियों में हम हन्ना आरेंट को देखते हैं, तो वो क्या कहते हैं, जो परिवार, कैरियर या निजी क्षेत्रों में खुशी ढूँढने वाले नागरिक हैं उनको निष्क्रिय, भ्रमित व अविकसित मानव कहते हैं।
हैबर हैबरमास ने अपनी प्रसिद्ध कृति लेजिटिमेशन क्राइसिस लेजिटिमेशन क्राइसिस उन्नीस सौ तिहत्तर में आती है, में उन्नत पूंजीवाद उन्नत पूंजीवाद संकट की प्रवृत्तियों वाले अध्याय में नागरिक निष्ठावाद का वर्णन किया है। ऑस्ट्रेलिया में बाध्यकारी मतदान व दक्षिण कोरिया में मोहल्ला बैठकें इस सिंड्रोम से निपटने का उपाय है। तो ऑस्ट्रेलिया में क्या है? कंपलसरी वोटिंग है। और जो दक्षिण कोरिया में है मोहल्ला बैठकें, जैसे दिल्ली दिल्ली सरकार ने एक बार लाया था ना मोहल्ला क्लिनिक, वही। मार्शल के अनुसार नागरिकता की पूर्णता तभी संभव है जब एक उदारवादी प्रजातांत्रिक लोक कल्याणकारी राज्य हो, है ना। मार्शल सामाजिक नागरिकता की बात भी करता है। तो हमने देखा था कि वो जो नागरिक नागरिकता है, फिर राजनीतिक नागरिकता है और सामाजिक नागरिकता, तीन नागरिकताओं की बात करता है। मार्शल का यह नागरिकता का सिद्धांत निष्क्रिय नागरिकता का सिद्धांत माना जाता है, क्योंकि इसमें नागरिकों के अधिकारों की कल्पना की गई है और उनके उत्तरदायित्वों की नहीं। इस प्रकार के निष्क्रिय अथवा निजी नागरिकता के अपने लाभ हैं, क्योंकि यह कुछ महत्वपूर्ण व्यक्तिगत सुख को दर्शाती है जो सभी के लिए आवश्यक है। लेकिन पिछले कुछ समय से इस निष्क्रिय नागरिकता की आलोचना की जा रही है। बहुत से आलोचक यह तर्क देते हैं कि इस निष्क्रिय नागरिकता को सक्रिय नागरिकता में बदलने की आवश्यकता है और यह तभी संभव है जब नागरिकों के उत्तरदायित्व और सद्गुणों का भी उल्लेख किया जाए। तो भारत में जो फंडामेंटल ड्यूटीज हैं उनको लिख दिया गया है, हालांकि वो लीगल नहीं है, फिर भी उनका वर्णन तो किया ही गया। गैर भा, गैर भागीदारी या कम भागीदारी का अधिकार, द राइट टू डिसएंगेजमेंट। तो इसमें गैर भागीदारी या कम भागीदारी चिंता का कारण नहीं है, क्योंकि यह स्वतंत्र व्यक्तियों द्वारा किए गए चुनाव या चयन का परिणाम है। तो अगर कोई व्यक्ति भागीदारी पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन नहीं कर रहा है तो उसका चयन है भाई, ना करे, उसके कुछ और दूसरा काम होगा। बर्जर के अनुसार ध्यान घाटे के लोकतंत्र अटेंशन डेफिसिट डेमोक्रेसी में नागरिक सहयोग व सक्रियता कम या दुर्लभ होती है, क्योंकि इसमें लोग अपने समय व ऊर्जा को स्वयं पर खर्च करते हैं बजाय कि राजनीति में सहयोग करने के। तो लोग क्या करते हैं, जो लोकतंत्र होता है या जो लिबरल डेमोक्रेसी होती है, वहाँ पर लोग अपने ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस करते हैं, अपने शान शौकत, अपना जीवन अच्छा रहे, है ना, प्लेजर के पीछे लोग भागते हैं। तो उनको पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन से क्या ही मतलब है, सरकार क्या ही करे, उससे उनको बहुत मतलब नहीं है, क्योंकि उनको अधिकार मिले हुए हैं, उन्हें फालतू के पचड़े में पड़ने की जरूरत नहीं। नागरिक सक्रियता से जुड़ी अवधारणा है, तो इसे गणतंत्रवादी नागरिकता या अरस्तुवादी नागरिकता कहते हैं, वो पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन को मस्ट करता है। नागरिकता को परिभाषित करने वाली एक प्रमुख विशेषता जो से जो इसे अधीनता से अलग करती है वह है भागीदारी का नैतिक अधिकार, मोरल राइट या इथिकल राइट टू पार्टिसिपेशन। कर्तव्य प्लस अधिकार प्लस अधिकारों का समन्वय, ये नागरिकता होती है। तो आपके कर्तव्य हैं, आपके दायित्व है, प्लस अधिकारों अधिकार भी आपको है, तो ये पूर्ण नागरिकता होगी। यह अधिकारों की बजाय कर्तव्यों व दायित्वों पर बल देती है। सक्रिय सामाजिक व राजनीतिक सहभागिता पर बल देती है। यह सामान्य सुख की राजनीति है, पॉलिटिक्स ऑफ कॉमन गुड है। यह नागरिक सद्गुणों व उत्तम नागरिकता पर बल देती है, जो एक्टिव Citizenship है।
नागरिकता का ग्रीक या यूनानी सिद्धांत, तो अरस्तु नागरिक वह है जो विधायी या न्यायिक कार्यों में सक्रिय भागीदारी कर रहा है, यानी नागरिक, अरस्तु के लिए नागरिक वही है जो पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन कर रहा है। अरस्तु ने राज्य को नागरिकों के एक सामूहिक निकाय कायोनिया के रूप में परिभाषित किया। अरस्तु के विचार में नागरिक वह है जिसने निश्चित अथवा अनिश्चित अवधि के लिए राजनीतिक व न्यायिक कार्यालय में अपनी सेवाएँ प्रदान की हैं। कुल मिलाकर पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन किया है वही नागरिक। वे सभी नागरिक हैं जिन्होंने अब कभी शासन किया है या कभी और अभी शासित हो रहे हैं। तो जो लोग शासन कर रहे हैं, जो लोग शासित हो रहे हैं, दोनों नागरिक हैं। फिर नागरिक गणतंत्रवाद यानी सिविक रिपब्लिकनिज्म, तो नागरिक गणतंत्रवाद सक्रिय राजनीतिक सहभागिता, सामान्य हित, सार्वजनिक कल्याण व नागरिक सद्गुणों पर बल देता है। यह नागरिक मानवतावाद यानी सिविक ह्यूमनिज्म का समर्थक है, नागरिक मानवतावाद का समर्थक है। तो नेक्स्ट है दोस्तों नागरिक मानववाद, सिविक ह्यूमनिज्म, जिसमें बिल किमलिका का उदाहरण आता है। तो अभी तक हम लोगों ने नागरिक गणतंत्रवाद को पढ़ लिया था, अब नागरिक मानववाद को पढ़ते हैं। तो बिल किमलिका नागरिक मानववाद को अरस्तुवादी गणतंत्रवाद यानी अरिस्टो अरिस्टोटेलियन रिपब्लिकनिज्म कहता है। इसका तात्पर्य है कि राजनीतिक सद्गुण यानी कॉमन गुड, पर कल्याण, सार्वजनिक कल्याण, वसुधैव कुटुंबकम हमारे आदर्श हैं तथा इनकी प्राप्ति राजनीतिक जीवन में सक्रिय भागीदारी द्वारा ही प्राप्त की जा सकती है। अतः राजनीतिक जीवन का उत्तम जीवन में विशिष्ट केंद्रीय स्थान है। राजनीतिक जीवन का उत्तम जीवन में विशिष्ट केंद्रीय स्थान है। तो बेसिकली जो अरस्तु और प्लेटो जैसे थिंकर हैं, हालाँकि प्लेटो जो है तो डेमोक्रेसी की खिलाफत करता है, लेकिन वो good political life, good political life और गुड लाइफ में अंतर नहीं करते हैं। गुड पॉलिटिकल लाइफ और गुड लाइफ में अंतर नहीं करते। तो आपकी लाइफ, आपकी लाइफ तभी अच्छी होगी, अच्छी लाइफ इन द सेंस कि आप अपने आप का सर्वांगीण विकास कब कर पाएँगे। हमने जब अरस्तु को पढ़ा था तब भी बताया था कि एक व्यक्ति जब छोटे दायरे में रहता है, स्वयं के दायरे में रहता है, तो उसका विकास कम हो पाता है, वो कम खुशी रहता है। लेकिन जैसे वो परिवार बनाता है, फिर वो गाँव बनाता है, फिर वो शहर में आता है या कि वो राज्य बनाता है, तो उसके जो खुशी का दायरा है धीरे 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 करके बढ़ता जाता है। राज्य में जो उसे अवसर मिलते हैं, राज्य में जो उसे सुविधाएँ मिलती हैं, वो गाँव में या जो अकेला रहता है तब नहीं मिलती। तो जैसे जैसे हम लोग नागरिक से परिवार, समाज, गाँव और फिर जब हम लोग नगर राज्य की तरफ बढ़ते हैं या राज्य बना लेते हैं, तो हमारे जो खुशी का दायरा है बढ़ता जाता है। इसी प्रकार ये कहता है कि जो उत्तम जीवन में विशिष्ट केंद्रीय स्थान है किसका, राजनीतिक जीवन का। तो राजनीतिक जीवन का अर्थ क्या है, पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन। और यही चीज वो नागरिक <laughs> मानववाद में बता रहा है। नागरिक गणतंत्रवाद, सिविक रिपब्लिकनिज्म या अरस्तुवादी गणतंत्रवाद नागरिक मानववाद को बढ़ावा देता है कि हम अपने आप का विकास कैसे कर पाए। नागरिक गणतंत्रवादी नागरिकता, तो सक्रिय नागरिकता पर आधारित यह धारणा व्यक्ति व समुदाय के घनिष्ठ व पूरक संबंधों पर आधारित। समर्थक कौन है, तो प्राचीन समय में अरस्तु और सिसरो, आधुनिक समय में मैकियावेली और रूसो, समकालीन समय में Hannah Arendt, Philip Pettit, John Pocock, और फिर ये है क्विंटन स्किनर और हेबरमास। तो क्या कहते हैं? सक्रिय नागरिकता पर आधारित अवधारणा ये व्यक्ति व समुदाय के घनिष्ठ व पूरक संबंधों पर आधारित है कि व्यक्ति और समुदाय आपस में जुड़े हुए हैं। मैकियावेली मैकियावेली डिस्कोर्स ऑन लिबी में गणतंत्रवाद का समर्थन करता है। हमने देखा था कि मैकियावेली जो आदर्श राज्य है वो रिपब्लिक है। वह रोमन साम्राज्य को इसका आदर्श रूप मानता है। रोमन साम्राज्य में सिविक वर्चू का केंद्रीय स्थान था। सिविक वर्चू का तात्पर्य देशभक्ति, सार्वजनिक ईमानदारी, सत्यता व वीरता के गुण है। डेविड हेल्ट ने मैकियावेली के विचारों को संरचनात्मक गणतंत्रवादी यानी प्रोटेक्टिव रिपब्लिकन विचारों की संज्ञा दी है, क्योंकि नागरिकता नागरिकों के हितों की रक्षा का दावा है। फ्लोरेंस और वेनिस जैसे शहरों ने ग्रीस ग्रीस के रिपब्लिकन मॉडल और विशेष रूप से रोम से प्रेरणा ली। मैकियावेली और रूसो ने नागरिक सद्गुण और भागीदारी के रूप में नागरिकता के आदर्शों का समर्थन किया। मैकियावेली के अनुसार नागरिकता का पालन निष्क्रिय नहीं होना चाहिए, बल्कि इसका प्रयोग सक्रियता के साथ कर्तव्य व दायित्व के रूप में व्यक्तिगत हितों से परे समुदाय की भलाई के लिए होना चाहिए। तो जहाँ पर पॉसिबल हो वहाँ पर रिपब्लिक, जहाँ पर आवश्यकता हो वहाँ पर राजतंत्र लाइए, लेकिन कहीं भी आप अरिस्टोक्रेसी मत लाइए। तो ये जो मैकियावेली था, रिपब्लिकन जो जो रिपब्लिक है वो उसका आदर्श राज्य है, जहाँ पर हम लोग समुदाय की भलाई क्या सोचते हैं। रूसो, तो रूसो की जो सामान्य इच्छा है कि अवधारणा प्रत्येक व्यक्ति की सक्रिय व परहितकारी भूमिका पर आधारित है। रूसो ने राजनीतिक निर्णयों के लिए व्यक्तिगत लाभ के बारे में सोचे बिना सामान्य इच्छा के लिए योगदान की वकालत की। सामान्य इच्छा रूसो के लिए महत्वपूर्ण है और इसमें सभी के कल्याण की बात होती है। तो ये सभी के, सभी की रियल बिल का, रियल बिल का योग होती है, सभी की जो रियल बिल है उसका योग होती है और ये परार्थ की भावना होती है, परार्थ की भावना होती है। हना आरेंट, हना आरेंट के सार्वजनिक क्षेत्र यानी पब्लिक स्फीयर, श्रम व कार्य की बजाय कार्यवाही पर बल आदि अवधारणाएं सक्रिय नागरिकता की परिचायक है। तो बेसिकली हना आरेंट यही कहती है कि जो यहूदी हैं इनका जो होलोकास्ट हो रहा है, इसका एक महत्वपूर्ण कारण ये है कि इन्होंने जो पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन है, पब्लिक स्फीयर में जो इनका पार्टिसिपेशन था उसको इन्होंने लूज कर दिया। इन्होंने केवल आर्थिक क्षेत्र को ज़्यादा महत्वपूर्ण माना, इन्होंने केवल श्रम को ज़्यादा महत्वपूर्ण माना, वर्क को ज़्यादा महत्वपूर्ण माना, इन्होंने एक्शन को महत्वपूर्ण नहीं माना। एक्शन इन द सेंस कि पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन को इन्होंने महत्वपूर्ण नहीं माना और इनकी स्थिति दयनीय हो चुकी। विलियम गैल्स्टन, इनकी बुक है लिबरल पर्पज, लिबरल पर्पज उन्नीस सौ इक्यानवे में आती है। तो ग्लैस्टन ने, ग्लैस्टन लोकतांत्रिक व उद, लोकतांत्रिक व उत्तरदायी नागरिकता के विकास के लिए चार प्रकार के नागरिक सद्गुण बताए हैं। पहला सामान्य सद्गुण, ये साहस, विधि का पालन व निष्ठा पर आधारित है। सामाजिक सद्गुण, ये स्वतंत्रता व खुला दिमाग इसके लिए होना चाहिए। आर्थिक सद्गुण, इसमें काम से जुड़े काम से जुड़ी कार्य नैतिकता, निजी स्वार्थ से परे, सबकी उन्नति का भाव, आर्थिक व तकनीकी परिवर्तनों की अनुकूलता इसके अंतर्गत आती है। फिर राजनीतिक सद्गुण में दूसरों के अधिकारों का सम्मान, सत्ता की समालोचना व मूल्यांकन, सार्वजनिक विचार विमर्श व सहभागिता इसके अंतर्गत आती है। फ्रांसीसी क्रांति जो कि सत्रह सौ सत्रह सौ नवासी में हुई थी फ्रांसीसी क्रांति ने नागरिकों के उदासीन निष्क्रिय जीवन बदलने के प्रयास के अलावा नागरिकता के एक महत्वपूर्ण तथ्य का विकास किया, जिसने नागरिकता की धारणा में अधिकारों को शामिल करने के तरीके को बदल दिया। समुदायवादी समुदायवादी में जो महत्वपूर्ण थिंकर है मेकन मेकेंटायर हैं, सेंडल हैं। सेंडल की जो प्रसिद्ध पुस्तक है लिमिट्स ऑफ जस्टिस है, Liberalism and limits of justice उनकी पुस्तक का पूरा नाम है। Walzer Walzer spheres of justice इनकी महत्वपूर्ण पुस्तक है। आदि उदारवादी व्यक्तिगत अधिकार आधारित नागरिकता के बजाय सामुदायिक कर्तव्य आधारित नागरिकता पर बल देते हैं। कम्युनिटेरियन थिंकर हैं ये, और ये कम्युनिटी बेस्ड जो कम्युनिटी एंड ड्यूटी बेस्ड जो आधारित नागरिकता है वो उसकी ये वकालत करते हैं। समुदायवादी पॉलिटिक्स ऑफ राइट की बजाय पॉलिटिक्स ऑफ कॉमन गुड यानी समान शुभ की राजनीति की ये बात करते हैं। बाल्जर के लिए नागरिक समाज, बाल्जर इसके लिए नागरिक समाज यानी सिविल सोसाइटी पर बल देते हैं। वे कॉमन गुड के लिए चर्च, परिवार, संघ, जाति साहचर्य, निगम, पर्यावरणीय समूह, सहायता समूह, दानकर्ता समूह जैसे स्वैच्छिक संगठनों को आवश्यक मानते हैं। फिर बाल्जर इन शैक्षिक साहचर्य आधारित संगठनों को यानी सिविल सोसाइटी को विन्यासों का विन्यास यानी सेटिंग्स ऑफ सेटिंग्स कहते हैं। वाल्जर इन सिविल सोसाइटी वाले संगठनों को साहचर्य आधारित नेटवर्क यानी एसोसिएशनल नेटवर्क कहते हैं, क्योंकि ये श्रद्धा, दबाव आदि पर आधारित नहीं होते हैं। वाल्जर अपने दृष्टिकोण को आलोचनात्मक साहचर्यवाद यानी क्रिटिकल एसोसिएशनलिज्म कहते हैं, क्योंकि नागरिक समाज से संबंधित इन साहचर्यों को नागरिकता के सिद्धांतों व मांगों के अनुरूप सुधारने की व पुनर्निर्माण की जरूरत होती है। रॉबर्ट पुटनम की सामाजिक पूंजी सोशल कैपिटल भी नागरिक सद्गुणों पर आधारित है। सोशल कैपिटल ये एक मॉडर्न कॉन्सेप्ट है। सोशल कैपिटल सोशल कैपिटल के तात्पर्य विश्वास करने की क्षमता, भागीदारी की इच्छा, ट्रस्ट की भावना आदि है। तो कहते हैं कि आपकी सोशल कैपिटल क्या है, माने कि अगर आप किसी संकट में पड़ गए, आपकी आर्थिक स्थिति खराब हो गई, तो आपको कितने लोग आपकी मदद करने के लिए आ जाएंगे, ये होती है सोशल कैपिटल। तो राज्य को सोशल कैपिटल बनानी पड़ती है कि राज्य की मदद कितने लोग करना चाहते हैं, और अगर किसी राज्य की, किसी नेता की सोशल कैपिटल नहीं है तो वो फेल हो जाता है, लोग उस पर ट्रस्ट करना बंद कर देते हैं। इटली से संबंधित अध्ययन इसमें इटली से संबंधित अध्ययन इसमें सेकंड वर्ल्ड वार के बाद स्थानीय सुशासन पर शोध किया गया था, से निकली अवधारणा है ये। विमर्शी लोकतंत्र यानी कि डिलिबरेटिव डेमोक्रेसी, तो 1990 के दशक में उदित हुआ यह विचार एथेंस के लोकतंत्र को अपना आदर्श मानता, एथेंस के लोकतंत्र को, जहां पर विचार विमर्श होता था। यह सहभागी लोकतंत्र है जो वोट केंद्रित नहीं है, बातचीत केंद्रित है, टॉक टॉक सेंट्रिक है, जहाँ पर लोग सार्वजनिक चर्चा करते हैं, खुले मंच पर आके एक दूसरे की समस्याओं को उजागर करते हैं, सुनते हैं, समझते हैं, उनका समाधान करते हैं। जॉन ट्राइजेक इसे तर्कमूलक लोकतंत्र या फिलिप पेटिट संघर्षपूर्ण लोकतंत्र कहते हैं इसको। तो इसके समर्थक हैं जॉन रॉल्स, इनकी जो पुस्तक है पॉलिटिकल लिबरलिज्म जो कि उन्नीस सौ तिरानवे में आती है। फिर एनी गटमन, हैबरमास, हैबरमास की बिटवीन फैक्ट्स एंड नॉर्म्स उन्नीस सौ छियानवे में बुक आती है। फिलिप पेटिट हैं, जॉन डाइजक हैं। जे एस मिल व पेटिट जैसे सहभागी लोकतंत्रवादियों का तर्क है कि राजनीतिक निर्णय लेने में नागरिकों के प्रत्यक्ष रूप से शामिल होने का सबसे बड़ा लाभ यह है कि यह उनकी नैतिक, सामाजिक और राजनैतिक जागरूकता का विस्तार करता है। बेसिकली जब हम लोग सहभागी लोकतंत्र में रहते हैं तो हम क्या करते हैं, इससे हमारी जो नैतिक है, सामाजिक और राजनीतिक जागरूकता है उसका विस्तार होता है। हम ज़्यादा से ज़्यादा सरकार के कामों में, ज़्यादा से ज़्यादा लोक कल्याण के कामों में बिजी रहते हैं। हम अपने हित को पहचानते हैं, हम जानते हैं कि सरकार क्या कर रही है। जब हम लोग लोकतंत्र को पढ़ेंगे तो उसमें जो विमर्शी लोकतंत्र है उसको बहुत अच्छे से पढ़ेंगे। तो चलिए कुछ महत्वपूर्ण पुस्तकें चलते चलते देख लेते हैं। तो जो महत्वपूर्ण पुस्तकें हैं उसमें बिल किमलिका की मल्टीकल्चरल Citizenship है, multicultural citizenship colon a liberal theory of minority rights उन्नीस सौ पंचानवे में बुक आती है। फिर भिखू पारिख की rethinking multiculturalism colon cultural diversity and political theory सन 2000 में आती है। टी एच मार्शल या Citizenship and social class 1950 में आती है। B S Turner citizenship and capitalism 1986 में आती है। डेविड हेल्ट ये political theory and the modern state पुस्तक आती है उन्नीस सौ नवासी में। चार्ल्स टेलर सेकुलर एज 2007 में आती है। Iris Marion Young justice and the politics of difference 1990 में आती है, justice and the politics of difference 1990 में। और अशोक आचार्य इनकी पुस्तक है citizenship in global in globalising world, citizenship in globalising world ये 2012 में पुस्तक आती है, 2012 में। चलिए इससे ये अपना समाप्त होता है। अब नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं, तब तक के लिए good bye, thank you, thank you very much for discussion.